हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने इस चैनल में। आज हम बात करेंगे जयप्रकाश पावर वेंचर लिमिटेड के बारे में। आज हम जो इसके ऊपर सारे कुछ डिस्कस करेंगे, देखेंगे क्या इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कितना पैसा हमें जो इसमें इस शेयर में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्या आने वाले समय में ये शेयर मल्टीबैगर स्टॉक बनेगा, क्या ये पेनी स्टॉक हमको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रिटर्न देगा। तो उसके ऊपर आज हम जो सारा कुछ डिस्कस करेंगे, क्या इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो उसके ऊपर आज हम जो सारा कुछ एनालाइज करेंगे। वीडियो का आप एंड तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ऐसी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ बिना टाइम वेस्ट करें। तो जैसा कि अगर आप यहाँ पे देखें, इस शेयर का प्राइस लगभग चार रुपये सत्तर पैसे चल रहा है। अगर हम इसके देखें तो लगभग one point zero five percent के शेयर में गिरावट देखने को मिली है। अगर हम इसके छः महीने के रिटर्न की बात करें तो मात्र कंपनी ने उन्नीस परसेंट का जो है छः महीने के अंदर रिटर्न दिया है। एंड वही हम एक साल की बात करें तो एक साल में कंपनी ने लगभग सौ परसेंट का जो रिटर्न दे दिया, काफ़ी अच्छी बात है। एंड पाँच साल में कंपनी आप देख सकते हैं रिटर्न एंड मैक्सिमम आप देख सकते हैं नेगेटिव रिटर्न रहा है कंपनी का। <coughs> तो आज हम अगर हम बात करें इसके हाई की तो लगभग कंपनी ने जो हाई है वो छः रुपये पचासी पैसे बनाया और लो की अगर हम बात करें तो दो रुपये बीस पैसे कंपनी ने जो है लो बनाया है। तो आज हम बात करेंगे इसके क्वार्टर रिजल्ट की, क्वार्टर टू रिजल्ट की, एंड हम बात करेंगे इसके इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो उस चीज़ को बताने से पहले मैं आपको इसके फंडामेंटल, फाइनेंशियल पोजीशन हर एक चीज़ दिखा देता हूँ एनालाइज करके, एंड then हम डिसाइड करेंगे कि क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो जैसा कि अगर आपको पता है जयप्रकाश पावर वेंचर के बारे में, तो इसकी जो मार्केट कैपिटल की अगर हम देखें तो लगभग बत्तीस सौ पचपन करोड़ की मार्केट कैपिटल, हाई कंपनी ने छः रुपये पचासी पैसे बनाया है। यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक भी लगभग चौबीस है, बुक वैल्यू आप देख सकते हैं दस रुपये के आसपास है। कंपनी डिविडेंड देती नहीं है। आर ओ सी कंपनी की काफ़ी अच्छी है, अप्रॉक्स आप देख सकते हैं six point sixty nine percent है। आर ओ ई कंपनी की थोड़ी सी कम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं two point three seven percent की। एंड वही हम अगर इसके फेस वैल्यू की बात करें तो दस रुपये जो इसकी फेस वैल्यू, अगर हम ओवरऑल देखें कंपनी फंडामेंटल्स की तरफ से जो पॉजिटिव है, काफ़ी अच्छी है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखें तो कंपनी में सबसे बड़ी नेगेटिव पॉइंट्स क्या है, यहाँ पे आप देखें 87.30% की जो प्रमोटर्स होल्डिंग है वो प्लेज्ड रखी है, यानी कि गिरवी रखी हुई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है। एंड साथ ही साथ आप देखें लगभग promoters holding है decrease over last three years, यहाँ पे आप देख सकते हैं तो तीन साल से लगातार कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं वो डिक्रीज हो रही है। यहाँ पे अगर आप देखें प्रमोटर्स होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा कम है, कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा बेकार है, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
अगर हम इसके क्वार्टर रिजल्ट की बात करें तो क्वार्टर टू रिजल्ट यानी कि सितंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो आपको तेरह नवंबर 2021 को जो है आने वाला है। ये डेट आप याद रखें, तेरह नवंबर 2021 को जो है कंपनी का क्वार्टर टू रिजल्ट जो है अनाउंस होने वाला है। लेकिन उससे पहले अगर हम इसके क्वार्टर टू, उससे पहले कि हम क्वार्टर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखें कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लगातार क्वार्टर ऑन क्वार्टर डाउन होता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कंपनी की सेल्स ग्रोथ भी जो है मार्च से जून में आप देख सकते हैं कम होती नज़र आ रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है। एंड आप देखें नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं मार्च में कंपनी का एकदम से प्रॉफिट कितना ज़्यादा हुआ था, लेकिन आप जून में देखें तो मार्च चार करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट रह गया है। और हम इसके बैलेंस शीट की, वहीं हम बैलेंस शीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखें कंपनी अपनी बोरिंग्स को जो कम करती जा रही है, जो कि काफ़ी अच्छी पॉजिटिव बात है। लेकिन वहीं आप दूसरी तरफ देखें कंपनी के जो फिक्स्ड एसेट्स हैं वो लगातार क्वार्टर ईयर ऑन ईयर जो है डिक्रीज़ होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है। यहाँ पर अगर आप देखें कंपनी की जो इन्वेस्टमेंट है वो भी लगातार डिक्रीज़ होती हुई नज़र आ रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट बताती है। और हम बात करें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो लगभग आप देख सकते हैं twenty six point zero two percent की प्रमोटर्स होल्डिंग, फॉरेन इन्वेस्टर्स की zero point nine zero percent, domestic institution अट्ठाईस percent and public holding approx forty four point three six percent. तो जैसा कि अगर हम बात करें, हमने कंपनी का fundamental, financial position, cash flow position, balance sheet, share holding pattern सारा कुछ देख लिया। कंपनी फंडामेंटल्स की तरफ से तो ठीक ठाक है, लेकिन कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग गिरवी रखी हुई है। कंपनी प्रॉफिट इतना अच्छा जो कमान जनरेट नहीं कर पा रही है, कंपनी की बैलेंस शीट भी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो मैं आपको बता दूं आने वाले समय में ये शेयर आपको इतना ज़्यादा बढ़िया रिटर्न नहीं देगा। लेकिन आपको मैं एक और बात बता दूं, इस शेयर में इन्वेस्ट आप जो है क्वार्टर टू रिजल्ट के बाद ही बाद ही जो आप कोई भी डिसीजन लें। अगर कंपनी का क्वार्टर टू रिजल्ट यानी कि सितंबर क्वार्टर रिजल्ट अगर कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर दिखाती है, अगर कंपनी का क्वार्टर टू रिजल्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है तो इसके चांसेस बढ़ जाते हैं कि इस शेयर में आपको तेज़ी देखने को मिलती है। तो क्वार्टर टू रिजल्ट आने से पहले जो आप कोई भी डिसीजन ना लें। आप तेरह नवंबर 2021 का जो है यानी कि जो क्वार्टर टू का जो रिजल्ट है वो तेरह नवंबर को आ रहा है, तो आप जो वहाँ तक दो दिन का टाइम है तो आप जो है वेट कर लें, उसके बाद ही आप जो कोई डिसीजन लेंगे, सेल करना, बाय करना या होल्ड करना। तो मैं जो है जैसे ही कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट आ जाएगा मैं उसके लिए आपके लिए आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा, इसमें एनालाइज करूँगा कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट कैसा रहा और मैं आपको बताऊँगा क्या हमें उसके बाद स्टेप लेना चाहिए, यानी कि क्या हम जो डिसीजन ले सकते हैं क्वार्टर टू रिजल्ट को हम जो फुल एनालाइज करके आपके लिए बताएंगे। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको जो है मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया, अभी आप जो कोई डिसीजन ना लें, अगर आप फ्रेश एंट्री लेने की सोच रहे हैं तो अभी आप जो वेट कर लें तेरह नवंबर 2021, यानी कि जब तक क्वार्टर टू रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक, क्योंकि अगर कंपनी का क्वार्टर टू रिजल्ट बेकार आता है तो यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो इसीलिए जो आपको मैं बता दे रहा हूँ कि रिस्क जो आप जल्दीबाजी ना करें, रिस्क लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा वेट कर लें। एंड वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।